Good morning, welcome back to your online classes. I hope you all are doing good. जैसे कि हमने तो जो प्रीवियस वीडियो वो इंट्रोडक्शन वीडियो पढ़ी थी, वो समझाया था कि आपकी जो मैथ्स की बुक है थर्ड क्लास की, में जो आपका सिलेबस है वो किस किस टर्म में डिवाइड हुआ है और फर्स्ट टर्म में जो आपका सिलेबस है वो क्या क्या आने वाला है। ये आपकी मैथ्स। अब हम जो आपका चैप्टर है क्या, के अंदर हम किस किस बारे में पढ़ने वाले हैं। जो चैप्टर नंबर वन है वो आपका कौन सा है, review of a number up to 999। इस चैप्टर के अंदर हम पढ़ेंगे जो नंबर्स हैं 999 टिल 999, मतलब हम थ्री डिजिट नंबर्स के बारे में इसमें पढ़ेंगे। जो नंबर हमारे जीरो से स्टार्ट होकर नाइन तक जाते हैं वो हमारे कौन से नंबर होते हैं, वन डिजिट नंबर होते हैं हमारे, वन डिजिट नंबर्स होते हैं हमारे एक तरह से। और जो नंबर हमारे आफ्टर नाइन स्टार्ट होते हैं, आफ्टर नाइन जो स्टार्ट होते हैं वो कहाँ तक होते हैं, नाइन्टी नाइन तक, वो हमारे नंबर कौन से होते हैं, टू डिजिट नंबर होते हैं। जो हमारे नंबर हंड्रेड से स्टार्ट होते हैं और कहाँ तक जाते हैं, नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन तक जाते हैं, वो हमारे नंबर्स कैसे होते हैं, थ्री डिजिट नंबर होते हैं। तो हम आप क्वेश्चन एक्सरसाइज नंबर 1.1 सॉल्व करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है fill in the blanks. Fill in the blanks में हमारे को क्या करना है, सिर्फ ब्लैंक्स फिल करने हैं, आपको स्टेटमेंट दे रखी है उसके अकॉर्डिंग। ए पार्ट है आपका the smallest one digit number is zero. जो स्मॉलेस्ट वन डिजिट नंबर क्या है आपका, zero. The largest one digit number क्या होगा आपका, मैंने आपको बताया ना, uh, जो वन डिजिट नंबर है वो जीरो से स्टार्ट होता है, एंड कहाँ पर हो जाएगा इसका, नाइन पर। तो नाइन क्या आपके हो गया आपका greatest one digit number. The largest two digit number is 99। Largest मतलब सबसे बड़ा टू डिजिट नंबर जो है वो 99 है। स्मॉलेस्ट कौन सा हो गया, 10, क्योंकि नाइन के बाद में जो नंबर आता है वो 10 आता है और 10 क्या हो गया हमारा टू डिजिट स्मॉलेस्ट नंबर। ऐसे ही आप थर्ड जो हमारा पार्ट है वो क्या है, the smallest three digit number is. हमारा स्मॉलेस्ट थ्री डिजिट नंबर क्या होगा हमारा, हंड्रेड। क्या होगा हमारा, हंड्रेड। क्यों? क्योंकि 99 हमारा टू डिजिट ग्रेटेस्ट नंबर होता है, इसके बाद में क्या आ जाता है हमारा हंड्रेड, जो हमारा स्मॉलेस्ट थ्री डिजिट नंबर बन जाता है। The largest three digit number क्या होगा हमारा, 999। ये सबसे बड़ा हमारा थ्री डिजिट नंबर होगा। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू की तरफ, टू की तरफ। राइट 571 टू 590। हमें कुछ नहीं करना है, इसमें सिंपल काउंटिंग्स लिखनी है हमें, काउंटिंग्स लिखनी है हमें 571, 572, 573।
five hundred seventy four, five hundred seventy five और ऐसे ही हमें आगे तक लिखनी है। कहाँ तक लिखनी है ये काउंटिंग हमें? फाइव हंड्रेड नाइन्टी तक। ये सब आप काउंटिंग्स खुद करेंगे जिससे कि आपको काउंटिंग्स भी याद हो जाए और आप अच्छे से खुद से कर पाए। ये आपका होमवर्क है। Right seven hundred ninety one to eight hundred and ten हमें कहाँ तक लिखनी है ये? एट हंड्रेड एंड टेन तक हमें ये काउंटिंग्स लिखनी है। Nine hundred seven hundred ninety one seven hundred ninety two seven hundred ninety three seven hundred ninety four seven hundred ninety five और ऐसे ही हम आगे भी ये करते रहेंगे। ठीक है, ये आप खुद करेंगे जिससे कि आपको क्लियरली समझ में भी आए और आपको ये सब याद भी हो जाए। अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ़, जो कि है हमारा question number four fill in the blanks हमें कुछ नहीं करना है, इसमें सिर्फ़ ब्लैंक्स फिल करने हैं। एक तरह से जो हमारी काउंटिंग्स है या जो हमें पैटर्न दे रखा है, उसके अकॉर्डिंग हमें वर्क करना है। 630, 631, 632 फिर क्या आ जाएगा? 633, 634, 635 ये काउंटिंग्स चल रही है हमारी ऐसे ही आप आगे लिख लेंगे। नेक्स्ट पार्ट देखिए आप 891, 892, 893, 894, 895 ऐसे ही आप आगे खुद से लिखेंगे काउंटिंग। अब इस वाले पार्ट में आप देख सकते हैं कि इसमें कुछ चेंजेस है, इसमें काउंटिंग नहीं चल रही है, इसमें क्या चल रही है हमारी? बैकवर्ड काउंटिंग चल रही है इसमें हमारी। पहले अगर हमारा आया 421, फिर क्या आया हमारा 420, एक कम हो गया, फिर 419 एक और कम हो गया, फिर क्या हो जाएगा 418, फिर 417, 416, ऐसे ही आप आगे सॉल्व खुद से करेंगे जिससे कि आपको थोड़ा सा और क्लियरली समझ में आए। ओके स्टूडेंट्स, आपका नेक्स्ट टॉपिक है वो आपका क्या आ जाता है, hundreds, tens and one. Hundreds, tens और वंस, ये हमारे क्या होते हैं, वंस प्लेस होती है, टेंस प्लेस होती है और हंड्रेड प्लेस होती है। अब हमें क्या करना है, इसके बारे में जानना है कि अगर हमें ये जो शेप सी भी होती है तो इससे हमें पता कैसे लगता है कि नंबर्स कौन से होंगे। ये जो एक सिंगल क्यूब है ये किसको डोनेट करती है, वंस को। ये जो एक पिलर की तरह है जिसके अंदर टेन क्यूब्स है ये किसको डोनेट करती है, टेंस को। ये जो एक फिगर है जिसके अंदर ऐसे भी टेन है कॉलम और ऐसे भी टेन है, तो ये किसको डोनेट करती है, हंड्रेड को। और अगर यही हमारे को दो दी हुई होती है या तीन दी हुई होती है तो उसके अकॉर्डिंग उस प्लेस पे वो नंबर हमारा आ जाता है। ये आपको क्लियरली समझ में आएगा जब हम आप क्वेश्चन करेंगे तब आपको क्लियरली समझ में आ जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं आपको एक्सरसाइज दे रखी है वन पॉइंट टू। आपका क्वेश्चन नंबर वन दे रखा है राइट द नंबर. हमें ये शेप्स दे रखी हैं, कुछ हमें शेप्स दे रखी हैं, इसके अकॉर्डिंग जो है हमें इसमें क्या बताना है कि वो डिजिट क्या बनेगी। वंस प्लेस पे क्या आएगा और टेंस प्लेस पे कौन सा नंबर आएगा। ये आपको पता है इसके अंदर कितने हैं, one two three four five six seven eight nine ten, ten column है। तो ये कौन सा डोनेट कर रही है, ये हमारी टेन प्लेस को डोनेट कर रही है। इसमें वन टू थ्री फोर, तो टेन प्लेस पे जो नंबर है वो हमारा कैसा है, फोर। ये वन को डोनेट कर रही है तो वन, वन प्लेस पे क्या आ जाएगा, वन। तो नंबर डिजिट क्या, हमारी डिजिट क्या बन गई, फोर्टी वन। ये किसको डोनेट करता है, हंड्रेड को। ये कितने दे रखे हैं और इन्होंने टू, तो यहाँ पे हंड्रेड प्लेस पे क्या नंबर डिजिट आ गई, टू। ये किसको डोनेट करता है, टेंस को डोनेट करता है, और ये कितना दे रखा है हमें, वन। तो टेन प्लेस पे जो नंबर है वो क्या आ गया हमारा, वन। ये किसको डोनेट करते हैं, वंस को। तो इसमें कितने कॉलम्स हैं, वन टू थ्री। तो वन प्लेस पे जो नंबर है वो क्या आ गया हमारा, थ्री। तो हमारा डिजिट क्या बन गई, टू हंड्रेड थर्टीन। ऐसे ही ये हंड्रेड को डोनेट करते हैं तो हंड्रेड पे कौन सी डिजिट आ जाएगी हमारी, थ्री। यहाँ पे कौन सी डिजिट आ जाएगी हमारी, टू टेंस पे। और ये one two three four, ones पे कौन सी डिजिट आ जाएगी हमारी, फोर। तो हमारी डिजिट क्या बन गई, थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फोर। अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा fill in the blank. Question number two, ones has been done for you. इन्होंने आपके लिए एक करके दिया हुआ है, बाकी के पार्ट्स हमें खुद सॉल्व करने हैं। पहले हम समझ लेते हैं कि इसमें हमें करना क्या है। फर्स्ट पार्ट दे रखा है आपको सेवन हंड्रेड सिक्सटी फोर। तो आप पहले से पता लगा लेते हैं ये किस किस प्लेस पे है। सेवन हमारा हंड्रेड प्लेस पे है तो यहाँ पे सेवन लिख दिया। सिक्स हमारा टेन प्लेस पे है तो सिक्स लिख दिया। फोर हमारा वंस प्लेस पे है तो वंस प्लेस पे हमने फोर लिख दिया। ऐसे ही हम ये वाले पार्ट भी बाकी के सॉल्व कर लेंगे। फोर हंड्रेड नाइन्टी थ्री, तो हंड्रेड प्लेस पे जो नंबर है वो हमारा कौन सा है, फोर। टेन प्लेस पे जो नंबर है वो हमारा क्या है, नाइन। और वन प्लेस पे जो नंबर है वो हमारा क्या है, थ्री। ऐसे ही इस वाली वीडियो में अगर मतलब इस वाले क्वेश्चन में हम देखते हैं टू हंड्रेड एट्टी सेवन, जो हंड्रेड पे नंबर है वो हमारा क्या है, टू। टेंस पे जो नंबर है वो क्या है हमारा, एट। वंस पे जो नंबर है वो क्या है हमारा, सेवन। एक पार्ट और सॉल्व करते हैं हम इसका, six hundred and nine. Hundred पे कौन सा नंबर है हमारा, सिक्स। टेंस पे कौन सा नंबर है हमारा, जीरो। वंस पे कौन सा नंबर है हमारा, नाइन। बाकी के पार्ट्स आप खुद सॉल्व करेंगे जिससे कि आपको भी समझ में आ जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है write in the short form. हमें क्या करना है, इसको शॉर्ट फॉर्म में लिखना है। हमारे को जो डिजिट है वो एक्सपेंड करके दी हुई है, हमें उसको मिला के लिखना है। ये वंस को डोनेट करता है, टेंस को, ये हंड्रेड को। वंस, टेंस, हंड्रेड। हंड्रेड में हमारी क्या एक्सपेंड करने में दो जीरो लग जाती हैं, टेंस में हमारी एक जीरो लग जाती है, उसको हमें मिला के लिखना है। थ्री हंड्रेड ट्वेंटी Three hundred plus twenty plus nine तो हमारा क्या बन गया? थ्री हंड्रेड ट्वेंटी नाइन ऐसे ही four hundred plus fifty plus six क्या बन गया? फोर हंड्रेड सिक्स ऐसे ही ये बन गया five hundred plus zero plus nine five hundred nine ऐसे ही ये seven hundred plus thirty plus zero seven hundred thirty. Fourth question में देख सकते हैं आप राइट द एक्सपेंडेड फॉर्म इसमें हमें एक्सपेंड करके दिया हुआ था। <coughs> इसमें हमें एक्सपेंडेड फॉर्म में लिखना है डिजिट हमें गिवन है। ओके जैसे कि आपको एक करके दे रखा है उन्होंने nine hundred forty three three हमारा वंस प्लेस पे फोर हमारा टेंस प्लेस पे नाइन हमारा हंड्रेड प्लेस पे। तो जो नाइन है हमारा हंड्रेड प्लेस में तो उसमें टू ज़ीरो लग जाएँगी प्लस फोर हमारा टेन प्लेस पे है तो उसमें एक ज़ीरो लग जाएगी। और ऐसे ही हमारा थ्री जो है वन प्लेस पे है तो इसमें खाली ऐसी का ऐसी थ्री रहेगा। अब इसको भी हम तोड़ के एक्सपेंड करके लिखते हैं एट हंड्रेड सिक्सटी फोर मतलब एट हमारा हंड्रेड प्लेस पे है तो eight hundred plus sixty plus four. ऐसे ही ये फोर्टी टू क्या बन जाएगा हमारा? फोर्टी प्लस टू, ये क्या बन जाएगा हमारा? Two hundred plus ten plus five. Okay students, आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा ये सब। और उसके बाद में जो ये हमारा टॉपिक है प्लेस वैल्यू, ये हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ते हैं, जिससे कि आपको कोई भी कंफ्यूजन ना रहे। ज़्यादा टॉपिक एक साथ होंगे तो आपको कंफ्यूजन होगा। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। आई होप आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा। Thank you.